हेलो दोश्तो, स्वाह आगते हैं आपका हमारी यूट्यूब शेनल पर दोश्तो, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं अगर आपको अपने पॉन के अंदर होड़् फॉर्ट सैटिंग करने हैं तो कैसे कर सकते हैं इसी वीडियो हम आपको बताने वाले हैं जो आपका notification पैनल होता है इसे open कर लेना है जैसे आपको option दो मल जाता है hotspot इस पे आपको long press रखना है long press रखने बाद आपके समय स्पिरकार इंटरफीस open हो जाता है तो यहां सा आपको option दो मल जाता है पहले नमर पर wifi hotspot इस पे जाएंगे इसे आप यहां से on कर देंगे on करने बाद यहां सा आपको मल जाता है hotspot name इस पे जाएंगे इस पे click करने बाद यहां सा आपको hotspot का नाम मल जाता है simply आप इसमें अपना नाम इंटर कर सकते है hotspot के जो भी नाम आप रखना चाहते हैं यहां से रखके OK कर देंगे यहां आपको बार कोड देखना हो मिल जाता है जिससे इसके नगर करके आप उपनी फॉन में कोई भी डिवाइस कनेक्ट रहना चाहें तो यहां से कर सकते हैं Second option आपको option दो मिल जाता है Security, Security पर क्लिक कर लेंगे इसमाँ आपको दो option दो मिल जाते है None और WPA2, Personal आपको देखना हो मिल जाता है जो आपको पसंद हो हाँ इससे set कर सकते हैं उसके बाद आपको option दो मिल जाता है hotspot password, simply आप इसपे click करें और यहां से देख सकते हैं hotspot password में आपको कोछ भी उड़ा हो इसमाँ आपकी limit हमने अपनी phone में 200MB की set कर रखी आप यहां से custom भी कर सकते हैं और unlimited भी कर सकते हैं तो जो भी आपको पसंद हो से आप यहां से select कर लेंगे इससे बढ़ा के 500MB भी कर सकते हैं एक option मिल जाता है उसके नीचे turn off hotspot automatically इससे क्या होता है आप अपने hotspot 10 मिल तक किसी से भी connect नहीं करते हैं तो आपका hotspot automatic off हो जाता है इस पेकार से आप इसे on off कर सकते हैं तो आज इस पेकार से आप अपने phone के अंदर hotspot setting कर सकते हैं उसके बाद आपको option नहीं बल जाता है